Welcome to target with SAH. दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं एफसीआई के बारे में। एफसीआई की तरफ से दो ऑफिशियल नोटिस जारी किए गए हैं, ठीक है। तो दोनों के बारे में यहाँ पे जानकारी दी जाएगी। दोनों छात्रों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिस हैं, तो दोनों नोटिस की पूरी जानकारी यहाँ पे दी जाएगी आप लोगों को। वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, पूरी बात समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो पहला नोटिस आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये एक पब्लिक नोटिस जारी किया गया है रिक्रूटमेंट फ्रॉड को लेके, ये एफसीआई की तरफ से जारी किया गया है। तो ये इंग्लिश में नोटिस है, मैं आप लोगों को बिल्कुल शॉर्ट में हिंदी में बता देता हूँ कि इस नोटिस में क्या लिखा है, और, और आप चाहें तो ये वीडियो को पॉज करके पूरा नोटिस पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं बिल्कुल शॉर्ट में हिंदी में बता देता हूँ। तो आजकल क्या हो रहा है दोस्तों, एक फ्रॉड चलाया जा रहा है फ्रॉड लोगों के द्वारा सिक्योरिटी जॉब को लेके, जो कि आपके पास कॉल करते हैं या मैसेज करते हैं या ईमेल करते हैं और अपार्टमेंट लेटर या आपके इंटरव्यू लेटर, इससे रिलेटेड आप लोगों को जानकारी देते हैं और आप लोगों से पैसे ठग लेते हैं, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड एफसीआई ने ये नोटिस निकाला है कि ऐसे लोगों के चक्कर में ना आएँ। एफसीआई जब भी कोई विज्ञापन निकालता है तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोगों को देखने को मिलता है। इसके अलावा एफसीआई प्रिंट मीडिया और नेशनल लोकल न्यूज़पेपर में इंक्लूडिंग एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर होता है, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में भी अपने विज्ञापन का एडवर्टाइज करवाता है, एडवर्टाइजमेंट करवाता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जानकारी हो सके उस विज्ञापन के बारे में, ठीक है। और जो भी अप्लाई किए जाते हैं एफसीआई में, ऑफिशियल वेबसाइट पे उसका लिंक वगैरह सब दिया जाता है। तो फिर भी आप लोगों को कोई डाउट रहता है कि कौन सा विज्ञापन असली है या नकली है, तो यहाँ पे ये ईमेल आईडी दी गई है, तो इस ईमेल पे भी आप लोग पूछ सकते हैं कि कौन सा विज्ञापन असली है एफसीआई का, कौन सा नकली है, ठीक है। लेकिन आजकल क्या हो रहा है, लोगों को फंसाया जा रहा है सिक्योरिटी जॉब को लेकर, या कोई भी एफसीआई में जॉब से रिलेटेड लोगों के पास कॉल या ईमेल या मैसेज आता है और उनसे उनको फंसा के पैसे लूटे जाते हैं और कोई जॉब भी नहीं मिलती है उन लोगों को, ठीक है। तो आप लोग ऐसे फ्रॉड से बच के रहिए, इसी से अवेयरनेस करने के लिए एफसीआई ने ये नोटिस जारी किया गया है। दूसरा नोटिस है, ये आप देख सकते हैं, a data capture link for filling up the details of serving serving defence personnel. तो डिफेंस पर्सनल वालों को एक लिंक प्रोवाइड किया गया था डिटेल अपलोड करने के लिए एफसीआई से रिलेटेड। तो यहाँ पे ये पंद्रह एक दो हज़ार तेईस से इकतीस एक दो हज़ार तेईस तक था। इसके बाद ये छः दो दो हज़ार तेईस से ग्यारह दो दो हज़ार तेईस तक था। बट कुछ लोगों ने यहाँ पे अपनी जो है डिटेल नहीं फिल की है, तो ऐसे लोगों को जो फेज़ वन का रिजल्ट आएगा उसमें एक्स सर्विसमैन के तौर पे ही उनको डील किया जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा जो भी एक्स सर्विसमैन की जो फुलफिल नहीं करते हैं रिक्वायरमेंट, तो एलिजिबिलिटी फुलफिल नहीं करते हैं, उनको उनकी कैटेगरी में में क्वालिफाई किया जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक्स सर्विसमैन का उन लोगों को बेनिफिट नहीं मिलेगा, फेज़ वन के लिए है, ठीक है। और फेज़ टू के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है, तो उसको भी आप लोग पढ़ सकते हैं। ये डिफेंस पर्सनल वाले स्टूडेंट के लिए है, ठीक है। इसके लिए आप लोग सोच रहे होंगे इसके बाद आप सोच रहे होंगे कि एफसीआई की जो कैटेगरी थर्ड है, एफसीआई की कैटेगरी थर्ड की जो वैकेंसी आई थी उनका एग्ज़ाम हो चुका है, तो उनका रिज़ल्ट कब आएगा? तो आप लोगों को बता दें कि उनका रिज़ल्ट जल्द ही आने वाला है और हो सकता है इसी वीक में आप लोगों को रिज़ल्ट देखने को मिल जाए और जल्द से जल्द एक दो दिन में ही उसका रिज़ल्ट आ जाएगा। तो आप लोग परेशान मत होइए। और मेंस की डेट आ ही चुकी है, मतलब मैंने बताई थी अपने टेलीग्राम चैनल पे, मार्च में मार्च में आप लोगों का मेन एग्ज़ाम भी जो है वो करवाया जा सकता है। ठीक है, अभी ऐसी सूचना मिली है और बाद में जो भी अपडेट होगा आप लोगों को बता दिया जाएगा। तो आप लोगों का इंतज़ार ख़त्म हो जाएगा। फेज़ वन का रिजल्ट जल्द ही कैटेगरी थर्ड का आने वाला है। तो ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।